नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। बिहार में चुनावी माहौल और राजनीति का रंग अन्य प्रदेशों से बिल्कुल अलग होता है। देश में कोरोना चल रहा है, उसके बावजूद भी बिहार चुनावी रंग में पूरी तरह रंग गया है। नेताओं के जुबां पर कस्मे वादे हैं तो वहीं जनता बेहतर प्रत्याशी की तलाश में है। भागलपुर विधानसभा सीट से एनडीए प्रत्याशी को लेकर संशय खत्म हुआ तो वहीं नाथनगर विधानसभा सीट से कयास लगाए जा रहे राजद प्रत्याशी के संभावित प्रत्याशी के रूप में डॉक्टर अशोक कुमार आलोक का फैसला सबको चौंका दिया है। डॉक्टर अशोक आलोक भाजपा का दामन थाम लिया है। डॉक्टर अशोक आलोक परिचय के मोहताज नहीं हैं, अपने क्षेत्र में बेहतर कार्यों के दम पर अपनी एक अलग पहचान बनाई है। अशोक कुमार आलोक युवा चेतना क्लब नाम की एक सामाजिक संस्था चलाते हैं, जिससे कि लोगों को मदद के साथ युवाओं को खेलकूद में आगे बढ़ाने को लेकर प्रेरित करते रहते हैं और आज हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
सर, आपका फैसला तो बिल्कुल चौंका दिया। लोग कयास लगा रहे थे कि राजद के संभावित प्रत्याशी के रूप में कि अशोक आलोक होंगे, लेकिन जब आपने भाजपा भाजपा का दामन थाम लिया तो ये फैसला आश्चर्यचकित के साथ चौंकाने वाला रहा।
निसंदेह ये आपके लिए और जनता के लिए भी चौंकाने वाले फैसले हो सकते हैं, लेकिन मैंने बसपा का दामन पहले नहीं थामा। जब राजद ने मुझसे दामन छुड़ा लिया, किसी और का दामन पकड़ लिया, जिसको समाज से, राजनीति से, युवा से, किसानों से, श्रमिकों से, मजदूरों से दूर दूर तक का कोई वास्ता नहीं था, जब राजद ने उसके दामन को थाम लिया, मुझे झकझोर कर छोड़ दिया, तो चूंकि मेरा और जनता का अन्योन्याश्रय संबंध है, मैं जनता से दूर नहीं रह सकता, मैं जनता के समस्याओं से दूर भाग नहीं सकता, तो हर हाल में मुझे जनता के बीच आना था। इसलिए एक सबसे बेहतर और एक सबसे बड़ी पार्टी जो शोषित, दलित, वंचित, अकलियत सबों को लेकर लगातार लड़ाई लड़ी है, जो बाबा भीमराव अंबेडकर के सिद्धांतों पर चलती है, उसका मुझे आशीर्वाद प्राप्त हुआ और निसंदेह उन्होंने मुझे सम्मान के साथ सिंबल दिया। और आज मुझे गर्व है कि निश्चित तौर पर जो गरीबों की लड़ाई लड़ती है, मैंने उसका दामन थामा है और ये दामन बेहतर एक परिणाम लाएगा, जनता के लिए खुशहाली का पैगाम लाएगा।
वो अपने क्षेत्र में बेहतर कार्यों के लिए जाने जाते हैं, खासकर रिपोर्टिंग के लिए जब मेरा इनका क्षेत्र जाना होता है तो युवाओं के बीच इनकी चर्चा होती है। तो कहीं ना कहीं आपने जो अपनी पहचान बनाई है वो किसी पार्टी या किसी परिचय के मोहताज नहीं है। तो कहीं ना कहीं आप जो भाजपा के साथ गए हैं तो कहीं ना कहीं आपका जो ये परिचय है और ये काबिलियत काम आ जाएगी आज।
निसंदेह इसमें कहीं कोई शक नहीं है। पार्टी के जो मैनिफेस्टो होते हैं, जो उनका एजेंडा होता है, तो शीर्ष नेताओं का यह कर्तव्य है कि उस मैनिफेस्टो और एजेंडा को चुनाव जीतने के पश्चात लागू करे, जनहित में काम करे। लेकिन जो क्षेत्र के नेता होते हैं उनका तो यही कर्तव्य होता है कि वह समाज के, जनता की लड़ाई को लड़े और जनता के बीच में सुख दुख का हिस्सा बने और व्यक्ति के नेता के, जो क्षेत्र के नेता होते हैं, प्रतिनिधि होते हैं, उनके लिए तो वही सबसे महत्वपूर्ण है, उसकी पहचान उसका काम है, जुबान नहीं। जुबान अगर कम बोले, काम अगर अधिक करे तो वही असली नेता हुआ, वही नेतृत्व करता हुआ, वही जनप्रतिनिधि हुए। और अगर क्षेत्र के नेता भी सिर्फ जुबान चलाएंगे, धोखों का बान चलाएंगे, तो फिर जनता तो निराश हो जाएगी। इसलिए निश्चित तौर पर मेरे द्वारा किए गए काम जनता को पता है, मेरी ईमानदारी, मेरी मेहनती वो जनता को पता है और मुझे मालूम है कि मेरे काम पर मुझे मजदूरी मिलेगी, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
बाद अचानक से फैसला लेना तो कहीं नहीं कहीं ना कहीं कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो जो है इज्जत पे सवाल ला देते हैं कि अपनी इज्जत जो है मिट्टी में मिला दिए, इतना दिन तक फलाना पार्टी के साथ था, तो ये चीज़ें को कैसे देखते हैं आप?
पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि इज्जत की जो आपने बात किया, अगर डॉक्टर अशोक कुमार आलोक किसी जनता को झूठ बोले, उसे ठगे, धूर्तई करे, ब्लॉक, थाना, एसएसपी ऑफिस, डीएम ऑफिस की दलाली करे, अगर युवा के साथ धोखाधड़ी करे, अगर शिक्षा को चौपट करे, स्वास्थ्य को बर्बाद करे, तो आलोक का सर निश्चित तौर पर झुकना चाहिए। लेकिन अगर आलोक दिन रात जनता के साथ रहता है, जनता के हित की चिंता करता है, उसकी लड़ाई करता है, उसको सुख दुख में साथ देता है, तो पार्टी कोई मायने नहीं रखते और सर झुकने की कहीं से कोई बात नहीं है। मैंने जनता का दामन थामा है, मैं जनता के सुख दुख का हिस्सा बनता हूं, बनता रहूंगा। पार्टियां तो माध्यम हैं और निश्चित तौर पर अगर मैं चुनाव जीत भी जाऊं, मैं साफ खुले तौर पर कह रहा हूं, जनता मुझे सुन रही है, मैं चुनाव जीत भी जाऊं और पार्टी के काम, व्यवहार, चाल, चरित्र, चिंतन और संस्कार अगर जनता के वादे से और जनता के एजेंडा और मैनिफेस्टो से अलग होता है, तो मैं उसी समय उस पार्टी को हैट्स ऑफ कर दूंगा और उससे दूर हो जाऊंगा। सलाम करते हुए मैं उससे संबंध विच्छेद कर दूंगा। तो मैं सिर्फ कहता हूं कि लोकतंत्र की इस दलीय व्यवस्था में पार्टी एक माध्यम है जो जनता और नेतृत्वकर्ता, शीर्ष नेतृत्वकर्ता के बीच में कड़ी का काम करती है और वह जब तक बेहतर काम कर रही है तब तक पार्टी के साथ रहना चाहिए। और जब यह लगने लगे कि पार्टी अपने सिद्धांत से अलग हट करके काम कर रही है तो उस पार्टी को बाय बाय कर देना चाहिए।
क्षेत्र में मैं गया तो वहाँ पर एक बातें तो साफ पता चलती है कि अशोक आलोक जनता के बीच रहते हैं, लोगों की सेवा करते हैं। लेकिन बात यहाँ पर यह आती है कि जब आप इस तरह से लोगों के बीच जुड़े हुए हैं, खासकर सामाजिक संस्था चलाते हुए लोगों की मदद कर रहे हैं, और कोरोना काल में प्राकृतिक आपदा बाढ़ में भी आपने बेहतर कार्य किया है, उसमें नो डाउट, लेकिन राजनीति में फिर क्यों आना है सर? जब कार्य हो ही रहा है, लोगों की मदद कर ही रहे हैं, तो क्या इसमें सियासी लोभ, इस तरह में कहीं ना कहीं सियासी लोभ तो नहीं छुपा है?
आप आलोक की बात छोड़ दीजिए, भारत के जो सबसे अमीर आदमी हैं और पूरी दुनिया में जो पांचवें स्थान पर आते हैं मुकेश अंबानी जी, अगर वो भी चाह लें कि पूरे भारत को बाढ़, आपदा, भूकंप में मदद कर दें तो एक सुंदर देश का निर्माण नहीं हो सकता है, सुंदर राज्य का निर्माण नहीं हो सकता है, सुंदर जिला का निर्माण नहीं हो सकता है। उसके लिए हमें हर हाल में एक ऊंचे सदन का हिस्सा बनना पड़ेगा, उसका प्रतिनिधि बनना पड़ेगा, क्योंकि समाज सेवा और राजनीति दोनों अलग अलग चीज है। लेकिन मैं आलोक ये प्रयास करता हूं कि राजनीति और समाज सेवा दोनों एक साथ करूं। तो निसंदेह अगर मैं राजनीति में नहीं आता हूं तो समाज सेवा तो करता रहूंगा, लेकिन समाजों, समाज की जो वास्तविक लड़ाई है, भागलपुर में एक भी उद्योग नहीं है, तो क्या मैं उद्योग फैक्ट्री लगा सकता हूं? मुझमें इतनी सामर्थ्य है? उसके लिए तो सरकार के नियम कानून को बदलने होंगे ना। क्या मैं एक बहुत नाथनगर में जैसे रेलवे ओवरब्रिज नहीं है, लैलख में रेलवे ओवरब्रिज नहीं है, तो क्या आलोक कुमार रेलवे ओवरब्रिज को बना सकता है? नहीं बना सकता है। उसके लिए राजपुर रेलवे मुरहन सड़क अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाए हैं, उसके लिए मुझे सदन का हिस्सा बनना पड़ेगा। उसमें कहीं कोई महत्वाकांक्षा या कहीं कोई लोभ लालच नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जनता की आवाज मुझे बननी है और जनता की आवाज बनने के लिए मुझे सदन का हिस्सा होना पड़ेगा, मुझे विधानसभा जीत करके जाने पड़ेंगे, तभी मैं जनता की लड़ाई लड़ सकता हूं, तभी मैं जनता की आवाज को सुन सकता हूं, जनता की आवाज को वहां तक पहुंचा सकता हूं। आज तक जो हमारे प्रतिनिधि होते हैं वह नेताओं के गुलाम होते हैं, शीर्ष नेताओं के आगे पीछे दलाली करते हैं, चापलूसी करते हैं। ये वैसे लोग होते हैं जो नेता के वोट टिकट को लेकर के और जनता के पैर को पकड़ करके काम जीत तो जाते हैं, लेकिन काम के समय वह भाग जाते हैं। इसलिए मुझे समाज सेवा भी करना है और जनता की आवाज़ को सदन तक पहुंचाना है, मुख्यमंत्री तक पहुंचाना है, इसलिए मुझे ये चुनाव लड़ने बहुत जरूरी थे।
प्रत्याशी हैं वो जनता के बीच होते हैं जीतने के बाद भी, और होना भी चाहिए। एक प्रत्याशी के तौर पर लोगों को देखना चाहिए कि हमारा जो प्रतिनिधि जो है वो कौन, जनप्रतिनिधि कौन है, कैसे हैं। लेकिन इस बार जो है आपसे हम जानना चाहेंगे कि पार्टी मायने रखती है या फिर जनप्रतिनिधि है। मैं आपसे यह चीज़ जानना चीज़ जानना
निसंदेह इसमें कहीं कोई शक नहीं है, क्योंकि एक जनप्रतिनिधि अगर जीत करके जाते हैं तो वो सरकार नहीं बना सकते, लेकिन सरकार का हिस्सा अवश्य बन सकते हैं। इसलिए पार्टियां तो महत्वपूर्ण है, लोकतंत्र में पार्टी बहुत महत्वपूर्ण है, मैं खुद कहता हूं लोकतंत्र में पार्टी बहुत महत्वपूर्ण चीज है, लेकिन उससे भी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व होता है, व्यक्ति होता है। आज मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी जी ने, मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं कि भागलपुर में अजय मंडल जी को दे दिया सिंबल, जनता ने उसे वोट भी कर दिया, डेढ़ साल बीत गए, जनता प्रतिनिधि का चेहरा देखने को मुहताज है। उन्होंने कहा था कि तीन महीना नब्बे दिन, नब्बे दिन में सब सड़क पुल पुलिया सब समस्या खत्म, नब्बे दिन खत्म हो गए, समस्या धरे के धरे रह गए, पांच साल पूरे हो जाएंगे, समस्या धरे के धरे रह जाएंगे। इसलिए एक व्यक्ति जो पढ़ा लिखा हो, जो ईमानदार हो, कर्तव्यनिष्ठ हो, लड़ाई लड़ने की भावना को रखता हो, जनता की आवाज़ बनना चाहता हो, वैसा प्रतिनिधि होना बहुत जरूरी है। इसलिए व्यक्तित्व बहुत जरूरी है, पार्टी तो जरूरी है ही, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
दृश्य से हटके एक सवाल और कम शब्दों में आंसर चाहेंगे, जवाब चाहेंगे आलोक सर, कि अजय अजय मंडल की जब बात उठी है तो उसमें से एक बात याद आ गई कि अजय मंडल का एक बयान आया था, उन्होंने कहा था कि जनता जो है, लोग जो है सड़क पे यानी एन एच पे पानी डाल देते हैं, पानी बहा देते हैं, उससे रोड जो है ख़राब हो गई है। कम शब्दों में चाहेंगे जवाब।
जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है और उसके पास इतना खाली समय नहीं है कि वह घर के पानी को भरेंगे और सड़क पर जाकर के उड़ेल देंगे सड़क को ख़राब करने के लिए। ये जब भी करते हैं, सड़कों को चिप्पी करते हैं, करोड़ों रुपया डकारते हैं, अच्छा रोड कभी नहीं बनाते हैं। इसलिए ये एक बारिश को रोड बर्दाश्त नहीं कर सकता। जनता सड़कों का संरक्षण करती है क्योंकि कष्ट का सामना जनता को करना पड़ता है। इसलिए ये बयान बेतुका है, बकवास है।
आपके विधानसभा क्षेत्र की क्षेत्र से आज लौटते हैं, वहाँ पर जनता इस बार आपको क्यों वोट करे, सीधी सी शब्दों में हम आंसर में हम आंसर
क्योंकि मैं जनता के सुख दुख का हिस्सा बनना चाहता हूं और बना हूं। चाहे मैं नौकरी करता रहूं, चाहे मैं पढ़ाई करता रहूं, जब भी कोई बाढ़ आए, भूकंप आए, जब भी कोई आग लगा, आपदा हुआ, ठंड है, वो हमेशा आलोक उसका हिस्सा बना है। और सबसे बड़ी बात है कि पिछले 20 वर्षों से लगातार आप नाथनगर विधानसभा में कहीं भी जाकर के बात कर लें, शिक्षा के विकास के लिए आलोक और उसकी संस्था और उसके टीम युवा चेतना क्लब के एक एक प्रतिनिधि दिन रात लगातार जनता की सेवा करते हैं और शिक्षा के विकास के लिए दिन रात लगे रहते हैं। तो जनता मेरे पिछले किए गए काम, कोरोना काल में किए गए काम, जो कि जब परिवार को चिंता होती है अपने बच्चों की, अपने पिताजी की, अपने भाई की, तो मैंने अपने परिवार की चिंता नहीं की, दिन रात जनता का सेवा किया। तो मेरे द्वारा किए गए पूर्व के काम को देखते हुए जनता मुझे आशीर्वाद देगी, मैं जनता का आशीर्वाद लूंगा, इसमें कहीं कोई शक नहीं है, क्योंकि सिर्फ काम बोलता है। जनता को काम चाहिए, व्यवहार चाहिए, संस्कार चाहिए, सम्मान चाहिए, और वो आलोक ने दिया है। मैं आपसे प्रश्न करना चाहता हूं कि जितने भी प्रतिनिधि अभी खड़े होंगे नाथनगर विधानसभा में, जितने भी प्रतिनिधि खड़े होंगे, मैं कहना चाहता हूं कि आप क्षेत्र में जाएं और जनता को पूछें कि इन लोगों ने क्या सुख दुख में कभी हिस्सा लिया, क्या शिक्षा का विकास किया, क्या मजदूरों श्रमिकों के लिए कोई काम किया, क्या युवा के लिए कोई काम किया, रोजगार के लिए कोई काम किया, किसानों की लड़ाई को लड़ा, क्या उन्होंने क्षेत्र के विकास के लिए कोई सुख दुख में हिस्सा लिया। आप इन बातों को देख लेंगे। मैं वचन देता हूं कि अगर कोई एक भी प्रतिनिधि जो जनता के सुख दुख का हिस्सा बना हुआ होगा तो मैं डॉक्टर अशोक कुमार आलोक अपना नॉमिनेशन वापस ले लूंगा। ये सभी ढोंगी हैं और जनता को ठगने का काम करते हैं, इसलिए मैं जनता के बीच आ रहा हूं अपने काम के बदौलत।
बेशक इसमें जो है कोई संशय नहीं है, शक नहीं है कि युवा बेहतर करते हैं, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे कि एक युवा और खासकर शिक्षित कितना महत्वपूर्ण होता है अपने क्षेत्र में विकास कार्य के लिए, उनका महत्वपूर्ण कितना हो जाता है?
बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता है। सबसे बड़ी बात है कि युवा और शिक्षित, आपने दोनों बात करी, तो युवा का होना इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारे जो पुराने लोग होते हैं, अनुभवी लोग होते हैं, तो उनसे हम अनुभव लेकर के, आशीर्वाद लेकर के क्षेत्र के विकास का प्रयास करते हैं। सत्तर वर्ष वर्ष के बूढ़े आदमी आशीर्वाद देने के लिए होते हैं। सत्तर वर्ष के बूढ़े आदमी दिन रात क्षेत्र में काम करने के लिए नहीं होते हैं। जॉब में साठ वर्ष तक रिटायरमेंट दे दी जाती है और वर्तमान सरकार कह रही है कि आने वाले समय में पचास वर्ष में हम रिटायरमेंट दे देंगे। तो ये नेता कौन सा अनाज खाते हैं जो सत्तर साल में जवान बने रहते हैं? इसलिए युवा का होना बहुत जरूरी है, जो दिन रात विधानसभा क्षेत्र एक हजार लगभग गांव, तो सभी गांव में तुरंत वह पहुंचे, अवेलेबल हो, जनता के सुख दुख को समझे, लड़ाई को लड़े, इसके लिए युवा का होना बहुत जरूरी है। और जहां तक आप शिक्षित की बात कर रहे हैं, अगर हम शिक्षित नहीं होंगे तो अपने क्षेत्र की समस्या को चिन्हित करते हुए विधानसभा में आवाज़ कैसे उठाएंगे? अगर हम मूर्ख होंगे, गूंगे होंगे, बुद्धू होंगे तो जनता की लड़ाई हम नहीं लड़ सकते, ऊंची आवाज़ में अपनी बात को सदन में नहीं रख सकते। इसलिए क्षेत्र की समस्या को चिन्हित करते हुए, दिन रात अथक परिश्रम करते हुए सदन में आवाज को उठाया जाए, काम किया जाए, क्षेत्र में अधिक से अधिक काम को लाया जाए और समाज को सुंदर बनाया जाए। इसके लिए शिक्षित और युवा होना दोनों बहुत जरूरी है।
अंतिम सवाल सर, एक प्रत्याशी के तौर पर अगर देखा जाए तो उसको अगर हटा दिया जाए, जीत और हार को दरकिनार कर दिया जाए, तो डॉक्टर अशोक कुमार आलोक जनता के बीच कब और कैसे और क्यों खड़े रहेंगे?
बिल्कुल, जीत और हार अपने अलग चीज़ हैं, उसके अलग मायने हैं। उससे एक प्रतिनिधि को, एक समाज सेवी को जीत और हार से कहीं प्रभावित नहीं होने चाहिए। जब उन्होंने वचन दिया, अगर आप कोई एक चुनाव को लड़ लिए और अपने आप को प्रतिनिधि बनने का सोच लिए तो आपको दिन रात जनता के लिए लड़ाई लड़ना होगा। अगर सदन का हिस्सा बने तो सदन में आवाज़ को रखिए और सदन का हिस्सा नहीं बने तो समाज सेवा करते रहिए। यही एक प्रतिनिधि का कर्तव्य होता है। और मैं शपथ और वचन देता हूं कि मैं जीत हार से परे होकर बिना उससे प्रभावित हुए जनता के सुख दुख का हिस्सा बनता रहूंगा, उसकी आवाज़ उठाता रहूंगा, उसकी लड़ाई लड़ता रहूंगा, चाहे वह सड़क से लेकर सदन तक क्यों ना हो। इसके लिए मैं सदैव प्रयास करता रहूंगा। जीत हार से मुझे कोई मायने नहीं रखता।
शायद अब चुनाव से पहले आपसे मेरी मुलाकात नहीं हो, तो इसलिए जनता से, अपने विधानसभा की जनता से कुछ कहना चाहेंगे तो कम शब्दों में।
मैं जनता से करबद्ध प्रार्थना करना चाहता हूं और ये कहना चाहता हूं कि हमें एक सुंदर समाज के निर्माण के लिए, स्वस्थ, शिक्षित और सुंदर समाज के निर्माण के लिए हमें सहयोग करें, लेकिन इस शर्त पर सहयोग करें कि अगर मैं पूर्व में आपके सुख दुख में शामिल हुआ, मैं युवा, किसान, मजदूर, छात्र, छात्रा, मैं सबों की आवाज़ अगर बन सकूं तो मुझे आप सहयोग करिए, अगर मैं क्षेत्र की लड़ाई को लड़ सकूं तो मुझे सहयोग कीजिए। अगर नाथनगर, सबौर, जगदीशपुर प्रखंड के 43 पंचायत के लड़ाई को मैं लड़ सकूं तो आप मुझे सहयोग कीजिए। आप उस व्यक्ति को सहयोग कीजिए जो कोरोना के काल में आपके सुख दुख में साथ था, बिना किसी भय के और बिना किसी भूल के। और आप उस व्यक्ति को मदद कीजिए जो आपको अपना समझता हो, आप आपको अपने परिवार का हिस्सा समझता हो। अगर आपको लगता है कि मैं जाति और धर्म से ऊपर उठकर आपके विकास का प्रयास करूंगा, अगर आपको लगता है कि मैं आपकी आवाज़ विधानसभा में उठाऊंगा, आपकी आवाज़ बनूंगा, अगर आपको लगता है कि मैं माँ बहनों का सहारा बन सकता हूँ, अगर आपको लगता है कि मैं बूढ़े वृद्धों का लाठी बन सकता हूँ, तो आप मुझे सहयोग करें। इस यही मेरी प्रार्थना है, यही मेरा आपसे आरजू है, मिन्नत है। प्रणाम, सलाम, नमस्कार।
धन्यवाद आलोक सर आपका बातचीत के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं मैं भी चाहूँगा कि आप जो है लोक लोकतंत्र के इस महापर्व में अपनी भागीदारी निभाएं और नज़दीकी मतदान केंद्र पर जाकर अपने मतों का प्रयोग करें और अपने क्षेत्र के, अपने समाज के, अपने गांव के विकास के लिए एक शिक्षित, सुयोग्य और अच्छे उम्मीदवार की चुनाव करें। मेरा नाम विकास कुमार सिंह है और कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद हैं। हमारा ये video देखने के लिए आपका शुक्रिया।